Hello friends, welcome to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ ये बॉटम की डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ। तो इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है और ये अभी बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रही है। तो चलिए इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने एक पेपर लिया है जिसकी जो लंबाई है वो तीन इंच है और चौड़ाई हमारी पंद्रह इंच है, जितनी हमारी बॉटम रहेंगी। और ये हमने कुछ पट्टियाँ कट की है जिसकी लंबाई तीन इंच है और चौड़ाई तकरीबन साढ़े चार इंच है। और अभी जो ये हमने तीन इंच का पेपर लिया है उस पर हम ये पट्टियाँ रखेंगे ऐसे क्रॉस में। तो ये पट्टियाँ सभी हमें ऐसे क्रॉस में रखनी है। पहले एक साइड एक पट्टी, फिर दूसरी साइड में दूसरी पट्टी रखते हुए हमें ऐसे सिलाई लगाना है। तो चलिए दिखाती हूँ मैं आपको सिलाई लगा के। तो ये एक पट्टी हमने ऐसे क्रॉस में रखा है। अभी हम दूसरी पट्टी ऐसे अपोजिट साइड क्रॉस में रखेंगे और उस पर सिलाई लगाएंगे। अभी जो हमने नीचे वाली पट्टी रखी थी उसी शेप में हम फिर से एक पट्टी रखेंगे। तो हमें ये कम से कम पौना इंच का, हाफ इंच का गैप दे देना है। तो अभी हम दूसरी पट्टी जो है वो ऐसे तिरछे में रखेंगे। तो बेसिकली हमें ऐसे क्रॉस में एक एक पट्टी आमने सामने रखते सिलाई करते जाना है। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको ये डिज़ाइन समझ में आए। अभी हम ऐसे ही सभी पट्टियों को रखते जाएंगे क्रॉस में, पहले एक साइड की पट्टी फिर दूसरे साइड की पट्टी। तो ये हम एक के बाद एक सारी पट्टियों को स्टिच लगा रहे हैं। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देखिए हमने सारी पट्टियाँ लगा दी हैं और अभी हम जो है इसके दोनों किनारे पर सिलाई लगा देंगे। तो हमने एक साइड लगा दी है, ऐसे ही हम दूसरे साइड भी सिलाई लगा देंगे। तो अभी ये सिलाई लग गई। अभी हम एक्स्ट्रा मार्जिन जो है दोनों तरफ से कट कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारा प्रॉपर पैटर्न कितना खूबसूरत लग रहा है। तो अभी हमने एक और ये पट्टी लिया है जिस पर हमने पेपर चिपकाया है, पेपर पेस्टिंग। तो ये हमने लंबाई साढ़े पाँच इंच ली है और चौड़ाई हमने इस पैटर्न के हिसाब से लिया है। अभी हम इस पैटर्न को उल्टा रख के इस पर सिलाई लगाएंगे।
तो ये हमने सिलाई लगा दिया है। अभी हम इसको सामने की तरफ पलटाएंगे और एक इंच की हम इसकी पट्टी तैयार करेंगे नीचे की साइड में और इस पर सिलाई लगा देंगे। तो इससे जो ये हमारा पैटर्न है तो ये भी कवर हो जाएगा अच्छे से। अभी जो ये नीचे का साइड खुला है उस पर भी हम सिलाई लगा देंगे और जो एक्स्ट्रा मार्जिन है थोड़ा सा वो कट कर लेंगे। तो ये देखिए लगभग हमारा पैटर्न तैयार होने को है। अभी हमने ये एक और एक इंच का पेपर लिया है और इसकी जो चौड़ाई है वो पंद्रह इंच है और ये एक पट्टी लिया हमने दो इंच की, तो इसको हम डबल फोल्ड करके हाफ इंच की पट्टी तैयार कर लेंगे। तो हम इसके दोनों तरफ सिलाई लगाएंगे। पहले एक साइड फोल्ड करके सिलाई लगा रहे हैं, फिर इसकी दूसरी किनारे पर भी सिलाई लगा दी है हमने। अभी इन पट्टियों को हम दो दो इंच की कट करेंगे। तो ये मैं दो दो इंच की सारी पट्टियाँ कट कर रही हूँ। अभी जो हमने एक इंच का पेपर लिया है इस पर हम इन पट्टियों को जो है ऐसे लूप्स की तरह रखेंगे और इस पर जो है सिलाई लगा देंगे। तो हमें इन पट्टियों में हाफ इंच का गैप रखना है, आप चाहो तो कम भी रख सकते हो। हम इसके बीच में पर्ल अटैच करेंगे मोती, तो आप जैसा मोती का साइज है उसके हिसाब से रख सकते हैं। तो ये पट्टियाँ तैयार हो गई है। अभी जो ये हमारा पैटर्न है इसको हम इसके ऊपर रखेंगे और इस पर एक सिलाई लगा देंगे। तो ये जो हमारे जो नीचे की लूप्स आ रहे हैं तो ये हमारे हाफ इंच के बाहर दिखने चाहिए। हम इसके ऊपर एक प्रेस सिलाई लगा देते हैं। तो ये देखिए हमारा पैटर्न रेडी हो गया लगभग। अभी हम इसको अपनी बॉटम से अटैच कर लेंगे। तो ये पैटर्न को हम उल्टा रखेंगे बॉटम के ऊपर और इस पर एक सिलाई लगा देंगे। तो इस डिज़ाइन को बनाना बहुत ही आसान है, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी हम इस पट्टी को सीधा करके इसके ऊपर एक प्रेस सिलाई लगा देंगे ताकि हमारा मार्जिन जो है वो नीचे की साइड में अच्छे से बैठ जाए। तो ये देखिए हमने प्रेस सिलाई लगा दिया है और अभी ये हमारा पैटर्न रेडी है। अभी हम इसमें जो है वो मोती अटैच करेंगे। तो ये मैंने क्रीम कलर के मोती लिए हैं। तो ये जहाँ हमने नीचे की साइड में लूप्स लगाए हैं वहाँ उनके बीच में जो गैप है वहाँ पर हम एक एक मोती को अटैच कर देंगे।
तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो अभी हम सभी लूप्स में मोती अटैच कर देंगे बीच में। तो ये देखिए हमने सारे मोती अटैच कर दिए हैं। अभी जो ये हमारे बीच का डिज़ाइन है इसमें भी हम मोती अटैच करेंगे। जहाँ पर जो ये हमारे पट्टियों का जो डिज़ाइन दिख रहा है उसके सेंटर में हमें एक एक मोती को अटैच कर देना है। और ये मोती अटैच करने के बाद मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये हमारा डिज़ाइन अभी पूरा बनकर तैयार है। तो अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। और अगर नहीं भी पसंद आया है तो भी वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि इस पैटर्न को मैंने रात के ढाई बजे बनाया है और बहुत मेहनत लगी है। तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for the watching video.